अब फाइनली मैं आप लोगों के साथ ये डिटेल शेयर कर लेता हूँ कि आप लोगों को ये बाइक लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे आप लोग? अगर आप लोग कंफ्यूज हो कि आप लोगों को bajaj pulsar F250 या फिर N250 लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, तो आप लोग सही जगह पर आए हो। यहाँ पे मैं आप लोगों का ये कंफ्यूजन दूर करने वाला हूँ और मैं आप लोगों को अपना ऑनेस्ट ओपिनियन देने वाला हूँ, जो कि रहेगा पूरा totally based on my review. तो यस, मैंने थोड़े टाइम पहले इसका रिव्यू किया था, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा है तो यहाँ पे आई बटन में आप लोगों को लिंक मिलता रहेगा। लेजेंडरी bajaj pulsar 220F के डिसकंटिन्यू होने के बाद हमको नहीं पता है कि F250 इसको रिप्लेस कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी, बट अभी फिलहाल के लिए अपने पास यही ऑप्शन अवेलेबल है। मैं आपका यहाँ पे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करने वाला हूँ। पहले तो मैं आप लोगों को शॉर्ट में बता देता हूँ कि क्या आप लोगों को 250 लेना चाहिए या फिर N250 लेना चाहिए या फिर दोनों में से कोई भी बाइक नहीं लेना चाहिए। तो मैं आप लोगों को शॉर्ट में बोल देता हूँ कि यस, अगर आप लोगों को bajaj pulsar 220F पसंद था सो डेफिनेटली आप लोगों को F250 भी पसंद आएगी, और क्यों वो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ। 220F के जैसा इसका भी हाफ फेयरिंग वाला लुक है, जो कि आप लोगों को इजीली मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, साथ में इंजन को ज़्यादा हीट नहीं होने देगा एंड आप लोगों को अगर सुपर स्पोर्ट बाइक का लुक चाहिए तो वो भी आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएगा। यस, लुक थोड़ा सा अपडेटेड है क्योंकि आज की जनरेशन के हिसाब से इसको बनाया गया है एंड कुछ नई चीज़ें, कुछ नए टैक्स इसके अंदर इंक्लूड किए हैं, जिससे bajaj pulsar F250 easily compete कर पाएगा मार्केट के अदर बाइक कंपटीशन के साथ। बजाज की टेल लाइट का लुक सबको पसंद आता था एंड उसी तरीके से नया F250 के अंदर इसका टेल लाइट का लुक भी काफ़ी अनोखा है एंड मुझे काफ़ी अच्छा लगा। हेडलाइट की लुक का बात करते हैं तो मुझे ओके ओके लगा, इतना कुछ ज़्यादा मुझे पसंद नहीं आया। आप लोग क्या बोलते हो ये नीचे comment कर देना। बिल्ड क्वालिटी डेफिनेटली बेटर है, बट अभी भी बहुत सारे जगह पे थोड़ा सा प्रीमियम टच नहीं दिया गया है, जो कि थोड़ा सा और बेटर होता तो काफ़ी अच्छा होता। कुछ फाइबर के पार्ट्स का क्वालिटी अच्छा नहीं है एंड बहुत सा जगह पे इसका फिटिंग भी प्रॉपर नहीं है। बट स्टिल मैं आप लोगों को यही बोलूंगा कि जो प्रीवियस मॉडल थे यानी कि 220F के मुकाबले नया F250 का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है एंड मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि आने वाले F250 के मॉडल्स के अंदर इसका बिल्ड क्वालिटी और भी अच्छा हो जाएगा। बाकी सब जगह पे बिल्ड क्वालिटी का कोई इशू नहीं है अदर देन हैंडल बार और इसके जो फ्रंट पोर्शन है वहाँ पर। अभी मैं आप लोगों के साथ इसका ऑन रोड प्राइस भी शेयर कर देता हूँ। तो bajaj pulsar F250 का ऑन रोड प्राइस है 1,69,000। मेरे यहाँ पे अगेन आपके यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। और N250 अगर आप लोग देख रहे हो तो उसका ऑन रोड प्राइस है एक लाख एंड सिक्सटी सेवन थाउजेंड, यानी कि सिर्फ दो हज़ार रुपये का डिफरेंस है दोनों भी मॉडल्स के अंदर। डिपेंडिंग ऑन your requirement मैं आप लोगों को दोनों में से कोई भी बाइक रिकमेंड करूंगा। मुझे ज़्यादा करके पसंद आया F250, तो मैं आपको बोलूंगा कि गो फॉर F250। अभी मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे न्यू pulsar F250 के इंजन के बारे में डिटेल शेयर करता हूँ। सो इसके अंदर न्यू 250 सीसी का ऑयल कूल इंजन है, जो कि डेफिनेटली पावरफुल है कंपेयर टू 202 सीसी के इंजन से। इसके अंदर 250 सीसी का इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.1 bhp का एंड साथ में 21.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है।
बाइक के अंदर पाँच गियर्स है, छः गियर्स होते तो काफ़ी अच्छा होता, but still it is what it is right. Engine काफ़ी रिफाइन है और पावर काफ़ी अच्छा है सिटी में चलाने के लिए एज वेल एज हाईवे पे भगाने के लिए भी। अब इतना ही काफ़ी नहीं है, हम इंडियंस हमेशा एक क्वेश्चन पूछते हैं एंड वो ये होता है कि भाई कितना देती है। तो माइलेज का बात यहाँ पे करते हैं तो अगर आप लोग सही से चलाओगे तो आपको इजीली सिटी के अंदर 32 टू 35 के एम पी एल मिल जाएगा और अगर आप लोग हाईवे पे चलाओगे तो इसको हाईवे पे इसका माइलेज आप लोगों को मिल जाएगा 35 टू 39 के एम पी एल। अगेन इसका फ्यूल टैंक काफ़ी बड़ा है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इसका 14 लीटर्स का। सो अगर आप लोग लॉन्ग टूर पे जाओगे तो आप लोगों को ज़्यादा हॉल्ट नहीं लेने पड़ेंगे। वन टाइम पे फ्यूल टैंक फुल करने के बाद आप लोगों को ईजिली 400 से लेके 450 किलोमीटर तक का रेंज मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा है। अभी यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ ऐसा चीज़ शेयर कर देता हूँ जो कि नया है न्यू F250 के अंदर वन, वो है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। यस, इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है सेमी डिजिटल, जिसके अंदर आप लोगों को लेटेस्ट फीचर्स दिए हैं। हाँ, एक चीज़ और है कि इसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं दिया, अगर वो होता तो काफ़ी अच्छा होता, बट स्टिल मैं आप लोगों को बोलूँगा कि ये प्राइस रेंज के अंदर आप लोगों को जो बाइक मिल रहा है इट्स रियली जस्टिफाइड. अगर आप लोगों को pulsar 250F पसंद था तो उसके जगह पे आप लोगों को ये बाइक भी काफ़ी अच्छा लगेगा। इसके अंदर ड्यूअल चैनल ABS नहीं दिए हैं, अगेन वो इसका नेगेटिव पॉइंट आ जाता है। अब फाइनली मैं आप लोगों के साथ ये डिटेल शेयर कर लेता हूँ कि आप लोगों को ये बाइक लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो मैं आप लोगों को एक सिंपल बात बोलूँगा कि Pulsar is Pulsar, nobody can replace it and definitely अगर आप लोगों को जो जूना वाला pulsar था वो पसंद आएगा सो आप लोगों को ये बाइक भी पसंद आएगा। अगर आप एक स्पोर्ट बाइक टाइप देख रहे हो जिसका लुक अच्छा हो, जिसके अंदर फीचर्स काफ़ी अच्छे हो, जिसका पावर काफ़ी अच्छा हो और माइलेज भी आप लोगों को ठीक ठाक दे दे सिटी में और हाईवे पर, तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा F250 काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए। एंड अगर आप लोगों को लाइक अ नेकेड वर्जन चाहिए तो definitely you can go for N250। और हाँ, एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात बजाज की ये है कि बजाज की बाइक्स को मेंटेन करना काफ़ी ईजी होता है, चाहे वो 250 सीसी के इंजन वाला बाइक क्यों नहीं हो, उसका मेंटेनेंस बहुत ही कम आता है। सो ये एक और अगेन एडवांटेजेस है बजाज की बाइक के लिए। मेरे पास डोमिनार 400 है एंड इसको मेंटेन करना बहुत ही सस्ता है compare to any other 400 CC bike. So मैं आप लोगों को ये बोलूँगा कि definitely you can go for it and definitely you can buy. ये एक Aam Aadmi Ki Super Bike है। So that's it from my side. अगर आप लोगों को इसके अलावा और भी कोई डाउट है तो आप नीचे comment कर देना या फिर आप लोग मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हो मेरे इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक के ऊपर। Thank you so much guys for watching and congratulation for your new bike. Bye bye.